जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है। बहुत से लोग हमें परेशान करते हैं या ऐसा हम देखते हैं कि लोग हमें परेशान देखकर खुश होते हैं। ये बहुत सारे कमेंट्स मुझे इस तरह के मिलते हैं कि कोई हमारे साथ काम करने वाले, हमारे पारिवारिक मतभेद, रिश्ते, नाते, व्यापारी, कई बार जो जानने वाले लोग हैं वो भी वो हमें परेशान करते हैं। तो उनसे परेशानी से बाहर आने के पांच मंत्र हम इस वीडियो में बात करेंगे, जिसमें आपको तीसरा मंत्र और चौथा मंत्र जानना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये वीडियो उसी विषय पर हम आज आधारित है, ये आपके कमेंट्स पर आधारित है। उससे पहले एक निवेदन है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स में लिखें ओम नमः शिवाय, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो भी अपनी राय हो कमेंट्स में खुलकर लिखें। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। तो हम आते हैं मुद्दे पर कि जो लोग परेशान करते हैं वो हमारे आसपास के लोग होते हैं। तो हम पांच मंत्रों की बात करेंगे। तो सबसे पहला मंत्र है कि अगर आपको कोई परेशान कर रहा है, देखिए परेशानी का जो दायरा है वो बहुत बड़ा होता है, मतलब हम उसे एक छोटे से दायरे में नहीं लागू कर सकते हैं। अब इसमें हर एक परेशानी, तो सबसे पहला मंत्र है कि जब भी कोई व्यक्ति परेशान हमें करे और हमें इस तरह की चीज़ें लगे तो प्राथमिकता में जो मंत्र पहला है कि उसे आप इग्नोर करें, क्योंकि बहुत सारे लोग केवल परेशान करके आपका ध्यान भटकाना चाहते हैं। मतलब उनका उद्देश्य कोई परमानेंटली परेशान करने का नहीं, वो सिर्फ पिंच कर देते हैं और दूर हट जाते हैं और उससे आप पूरा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो पहला मूल मंत्र है जो आपको याद रखना है कि जब भी कोई व्यक्ति हमें पिंच करे और इस तरह का करे, बात करे जिससे कि हमें तकलीफ होती है, उसे इग्नोर करें। इग्नोर करेंगे तो आप उस परेशानी को उसी समय ख़त्म कर देंगे, मतलब आप आगे नहीं बढ़ेंगे। अब दूसरे मूल मंत्र की बात करते हैं कि कई बार परेशानी जो होती है वो किसी अन्य व्यक्तियों के द्वारा बताई गई बातें या गलत फहमियाँ पैदा कर देना, ये एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बात होती है। तो जब भी कोई व्यक्ति आपको परेशानी करे और कुछ गलत फहमियाँ हो तो उन्हें बैठकर हम सॉर्ट आउट कर सकते हैं या हम बता सकते हैं कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है, रियल और रियल जो है वो ये बात है। मतलब आप इसे समझें, ये दूसरा मूल मंत्र है। और ये होता है बहुत सारे लोगों के साथ कि सच्चाई और कुछ होती है, गलत फहमियों में ही दो एक दूसरे को परेशानी के बीच वो ताना बाना चल रहा है। तीसरा मूल मंत्र जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि कभी भी कुछ परेशानी की बात हो जिसमें वैचारिक मतभेद हो या कोई तकलीफें हो तो आप बैठकर बात कर सकते हैं। मतलब बैठकर बात करने का सीधा सा मतलब है कि अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये बार बार परेशानी हो रही है तो उस चीज़ को हम बैठकर सॉर्ट आउट कर सकते हैं, क्योंकि बातचीत से ही चीज़ों का हल निकलता है। अगर हम उसके लिए आपको पहल करनी होगी, अगर आप पहल करेंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि उससे कुछ ना कुछ रास्ता ज़रूर मिल जाएगा। तो पहल हम कर दें, उसमें हम छोटे बड़े नहीं होते हैं।
ये बात हमेशा याद रखें। चौथा होता है कि कोई गलती, जो सबसे ज़्यादा कि कोई गलती हमने की है और उसका पश्चाताप भी हमें हो रहा है, लेकिन उसके बाद भी चीज़ें शॉर्ट आउट नहीं हो रही हैं, मतलब उसके बाद भी चीज़ें संभल नहीं रही है, ठीक है, गलती मानव का स्वभाव है, हो जाती है, तो अगर उस बात का है तो माफ़ी मांगने में भी आप कतराए नहीं, बिल्कुल माफ़ी मांग लें और आप आगे बढ़ जाइए। ये सबसे सरल और आसान तरीका है। इसके अलावा दोस्तों जो पांचवा पॉइंट है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और जिसको मैं हमेशा डिटेलिंग में कह, कहता भी हूँ और आपको समझाना भी मैं चाहता हूँ कि कभी भी कोई भी परेशानी हद से ज़्यादा हो जाए तो लीगली, कानूनी जो भी आपके पास हल और उपचार है, कोई परेशान कर रहा है तो वो ज़रूर ले आप, मतलब उसके लिए डरे नहीं, उसके लिए आप घबराएं नहीं और उसके लिए परेशान ना हो आप कि हम कानून के पास जाएंगे या लीगली इसके ऊपर जाएंगे तो हमें ये होगा वो, ऐसा कुछ नहीं होगा। आप सही हैं, कोई व्यक्ति आपको बार बार परेशान कर।